नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है न्यूज़ क्लिक के शो डेली राउंडअप में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। COP26 बैठक और जलवायु का संकट, उपचुनाव, तीन लोकसभा और 29 विधानसभा सीटों के आए नतीजे, पीएम मोदी के केदारनाथ दौरे के विरोध की तैयारी और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना की। देश में 10,423 नए मामले, 443 मरीजों की मौत। सीओपी यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 की बैठक यूनाइटेड किंगडम स्थित ग्लासगो में 31 अक्टूबर से शुरू हो गई है। इस साल के जलवायु शिखर सम्मेलन को एक अहम बैठक इसलिए माना जा रहा है क्योंकि मानव निर्मित जलवायु संकट को कम करने के लिए मनुष्य के पास अब ज्यादा समय नहीं रह गया है। इस बीच वैश्विक जलवायु को निरंतर हो रहे नुकसान की बात करते हुए कई रिपोर्टें सामने आई हैं। इस तरह की हालिया रिपोर्टों में से एक report state of climate report 2021 है, जिसे विश्व मौसम विज्ञान संगठन यानी डब्ल्यूएमओ की ओर से COP26 के शुरुआती दिन में प्रकाशित किया गया था। इस रिपोर्ट में भी खतरनाक जलवायु स्थिति का खुलासा किया गया है। सीओपी और जलवायु परिवर्तन के मसले पर वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह से वैज्ञानिक डी रघुनंदन से बात की। देखिए यह वीडियो।
जो विकसित विकासशील देश हैं, जो डेवलपमेंट जिनके लिए बहुत जरूरी है, उसमें भारत है, उसमें ऐसे भी देश हैं अफ्रीका के जहाँ पे बुनियादी तौर पे भी बहुत विकास, बहुत ऊर्जा की जरूरत है। ये जो इक्विलिब्रियम की बात है कि भाई उनको यहाँ देना चाहिए, जो पेरिस समझौते में भी बहुत बड़ा मुद्दा था, उस समय था कि विकसित देश जो हैं कुछ देंगे इधर विकासशील देशों को, और ताकि वो भी जिंदा रह सके। बिना ऊर्जा के जिंदा रहना बहुत मुश्किल है किसी भी देश का। यह कितना बड़ा चैलेंज COP26 के सामने है, ये जो डिबेट है विकसित देशों और विकासशील देशों के बीच।
देखिए, ये जो मुद्दा है उन्नीस सौ बयानवे से लेके जब से ये कॉप शुरू हुए हैं, ये हमारा 26वां कॉप है, ये उन्नीस सौ बयानवे से शुरू हुआ है कहानी इसकी। बीच में क्योटो प्रोटोकॉल आया, क्योटो प्रोटोकॉल में एक लक्ष्मण रेखा मान लीजिए विकासशील देश और विकसित देश के बीच में एक बना था कि जो विकसित देश हैं उनके लिए एक नियम होगा कि जहाँ वो खड़े हैं वहाँ से उत्सर्जन कम करें, और जो विकासशील देश हैं उनको, उनके सामने लक्ष्य ये था कि आपके ऊपर कोई मजबूरी नहीं डाल रहे कि आप उत्सर्जन कम कीजिए, पर जहाँ तक आपकी क्षमता है तो आप उत्सर्जन का जो की जो बढ़ोतरी है उसकी रफ्तार को कम कर लें, यानी कि उतना ना बढ़ने दें जितना आम तौर से वो बढ़ रहा है।
कम करेंगे, कम करेंगे। हम्म।
तो उस दिशा में चल रहा था। पर अफसोस की बात यह है, जो विकसित देशों की शुरू से ही कोशिश रही है कि इस फासले को विकासशील और विकसित देशों के बीच का जो एक, जो मैं कह रहा था एक लक्ष्मण रेखा खींची गई थी, उसको गायब कर दिया जाए और ऐसा एक सामने एक नियम सा बनाया जाए कि सब देश बराबर से अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करें। और ये कोशिश कुछ कुछ हद तक विकासशील देश इसमें सफल रहे हैं पेरिस एग्रीमेंट के बाद से खास करके, क्योंकि पेरिस समझौता में जो ऐतिहासिक उत्सर्जन हुए हैं वो इस समझौते से बिल्कुल गायब कर दिया गया है।
हम्म।
यानी हम केवल आगे को देख रहे हैं कि आज हम कहाँ खड़े हैं और आगे हम क्या करें। तो उसमें एक जिसे कहना चाहिए गैर बराबरी अपने आप से पैदा होता है, क्योंकि जिस जलवायु परिवर्तन का सामना हम कर रहे हैं उसके लिए जिम्मेदार विकसित देश 75% जितने उत्सर्जन हुए हैं वो ऐतिहासिक 1850 से लेके औद्योगिक क्रांति से लेके आज तक विकसित देशों ने किया है, तभी तो वो विकसित हुए हैं इस ऊर्जा से, इस उत्सर्जन के वजह से।
हम्म, हम्म,
और उसमें से जैसे आपने कहा, अमेरिका ने 50% विकसित देशों के बीच में से 50% से भी ज्यादा उन्होंने उत्सर्जन किया, तो जिम्मेदारी तो उनकी बनती है। पर आज वो ऐसा चित्र दुनिया के सामने रखना चाहते हैं कि हम भी कुछ करें और विकासशील देश भी कुछ करें तो हम इस समझौते पे पहुंच पाएंगे। ये बहुत ही गलत एक समझ है उनका।
हम्म।
देश के 14 राज्यों में 3 लोकसभा और 29 विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव की आज मतगणना चल रही है। कई सीटों के नतीजे आ गए हैं। इन सीटों पर 30 अक्टूबर को वोटिंग हुई थी। लोकसभा सीटों की बात करें तो दादरा नगर हवेली, हिमाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश की एक-एक सीट के लिए उपचुनाव हुआ है। इनमें दादरा नगर हवेली, हिमाचल की मंडी और मध्य प्रदेश की खंडवा सीट शामिल है। इनमें मंडी और खंडवा सीट भाजपा के पास थी, जबकि दादरा नगर हवेली से निर्दलीय सांसद थे। इसके अलावा आज 29 विधानसभा सीटों के भी रिजल्ट आ रहे हैं। इसमें असम की 5, बंगाल की 4, मध्य प्रदेश, मेघालय और हिमाचल की 3-3, राजस्थान, बिहार और कर्नाटक की 2-2, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, महाराष्ट्र, मिजोरम और तेलंगाना की एक-एक सीट शामिल है।
इन 29 में से 6 सीटें भाजपा के पास थीं, जबकि 9 सीटें कांग्रेस और अन्य सीटें क्षेत्रीय पार्टियों के पास थी। अब खबर उत्तराखंड से। देवस्थानम एक्ट के विरोध में गंगोत्री और यमुनोत्री धाम के बाजार सोमवार यानी 1 नवंबर को बंद रहे। यहाँ दर्शन के लिए आए यात्रियों को पूजा सामग्री तो क्या, पीने का पानी तक नहीं मिला। जबकि केदारनाथ में काले झंडे लहराए गए। 5 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केदारनाथ यात्रा प्रस्तावित है। तीर्थ पुरोहितों ने प्रधानमंत्री की यात्रा के भी विरोध का फैसला लिया है। 3 नवंबर को चारों धाम के तीर्थ पुरोहितों ने केदारनाथ कूच करने का ऐलान किया है। केदारनाथ की बर्फीली ठिठुरन में तीर्थ पुरोहितों का गुस्सा उबल रहा था। केदारनाथ दर्शन के लिए पहुँचे पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत को सोमवार को तीर्थ पुरोहितों के जबरदस्त विरोध का सामना करना पड़ा। उन्हें दर्शन न करने देने के लिए पुरोहित मंदिर के प्रांगण में लेट गए। काले झंडों के साथ त्रिवेंद्र रावत गो बैक जैसे नारे लगे। उनके साथ देहरादून के मेयर सुनियाल गामा भी थे। तीर्थ पुरोहितों ने दोनों भाजपा नेताओं को दर्शन नहीं करने दिया। भारी विरोध को देखते हुए उन्हें केदारपुरी से वापस लौटना पड़ा। त्रिवेंद्र सिंह रावत ने मुख्यमंत्री रहते हुए जम्मू कश्मीर के श्राइन बोर्ड की तर्ज पर देवस्थानम बोर्ड बनाने का फैसला लिया था। विधानसभा से देवस्थानम एक्ट भी पास किया गया, इसलिए पुरोहितों ने में उन पर गुस्सा ज्यादा है। देवस्थानम बोर्ड का मकसद यात्रा को व्यवस्थित करना है, लेकिन तीर्थ पुरोहितों का डर है कि इसका असर उनकी आजीविका पर पड़ेगा। बोर्ड के फैसले के साथ ही तीर्थ पुरोहितों लगातार विरोध कर रहे हैं। और अंत में बात कोरोना की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार यानी 2 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के करीब 10,400 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन चार मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 15,000 मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में करीब 5,000 से मामले, का, मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमणों के मामलों की संख्या बढ़कर करीब तीन करोड़ चालीस लाख हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख पचास हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित लगभग तीन करोड़ पैंतीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर करीब एक लाख पचास हजार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 106 करोड़ 80 लाख से ज्यादा डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बावन लाख से ज्यादा वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।